दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बेस्ट apn settings के बारे में बताने वाला हूं, जिसको दोस्तों अगर आपका फोन में आप सेट कर लोगे तो आपका मोबाइल का जो इंटरनेट स्पीड है वो कभी स्लो नहीं होगा, हमेशा हाई स्पीड में चलते रहेगा। चाहे आप घर में रहो, बाहर रहो, कहीं पर भी रहो दोस्तों, हमेशा हाई स्पीड में आपका मोबाइल का इंटरनेट चलेगा। और एक अच्छी बात है दोस्तों, ये जो apn है ये हर सिम में काम करता है, चाहे जियो हो गया, वी हो गया, एयरटेल हो गया, bsnl हो गया, आप किसी भी सिम पे लगा के इस apn को यूज कर सकते हो। तो आपका इंटरनेट दोस्तों हाई स्पीड में चलना शुरू कर देगा। और दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है, क्योंकि दोस्तों मैं जो जो सेटिंग्स आपको ये पर दिखाऊंगा सारा सेटिंग्स को आपका फोन में भी आपको सेम टू सेम अप्लाई कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका इंटरनेट स्पीड बहुत ज्यादा हाई स्पीड में चलना शुरू कर देगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारा चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों इस apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल का जो मेन सेटिंग है इसमें चले जाना है। जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर SIM card and mobile network करके जो ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका सामने दो सिम शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप जिस सिम पे apn सेट करोगे उस सिम को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक्सेस पॉइंट नेम करके एक ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको इस एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने आपका फोन का जो पुराना apn है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर इस पुराने apn को यहाँ पर रीसेट कर लेना है। और रीसेट करने के बाद दोस्तों न्यू apn सेट करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस न्यू apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने एक एम्प्टी फॉर्म दे देगा। तो इस फॉर्म को दोस्तों मेरा वीडियो को देख के आपको same to same fill up करना होगा। तो दोस्तों ऊपर जो आपको यहाँ पर नेम का ऑप्शन दिख रहा है इस नेम का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और आपको ये बार टाइप करना है स्पीड बॉट। स्पीड का एस कैपिटल लेटर पे होगा। स्पीड लिखने के बाद दोस्तों एक स्पेस देना है और आपको ये बार बॉट लिखना है, बॉट का बी कैपिटल लेटर पे होगा, इस तरीके से आपको लिख लेना है। उसके बाद और एक स्पेस देना है और आपको ये बार टाइप करना है निंजा, निंजा का एन कैपिटल लेटर पे होगा। फिर से और एक स्पेस देना है, आपको ये बार टाइप करना है फाइव जी और जी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। और एक बार आपको यहाँ पर स्पेस देना है और आपको यहाँ पर टाइप करना है थंडर लिखना है, थंडर का टी यहाँ पर कैपिटल लेटर पे होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस तरीके से same to same speed bot space ninja space five G space thunder इस तरीके से आपका फोन में भी आपको सेम टू सेम लिख लेना है। लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है apn, तो आपको इस apn का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है five G S B two four. यहाँ पर सारा लेटर आपको कैपिटल लेटर पे लिख लेना है और एक साथ इस तरीके से आपको लिख लेना है। लिख के आपको ओके कर देना है। देने के बाद दोस्तों उसके नीचे है प्रॉक्सी ए नॉट सेट रहेगा, उसके नीचे है पोर्ट ए भी नॉट सेट रहेगा। उसके नीचे है यूजर नेम, तो आपको इस यूजर नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है फाइव जी, यहाँ पर सारा लेटर दोस्तों स्मॉल लेटर पे लिख लेना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर फाइव जी निंजा बॉट एक साथ यहाँ पर इस तरीके से स्मॉल लेटर पे सारा लेटर यहाँ पर लिख लेना है। लिख के दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है पासवर्ड, ये नॉट सेट रहेगा। उसके नीचे है सर्वर का ऑप्शन, तो आपको इस सर्वर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है W W W dot Google dot com, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हम लोग गूगल का सर्वर यूज करने वाला है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख के ओके कर देना है। देने के बाद नीचे कुछ ऑप्शन है M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C and M N C. इनमें से कोई भी ऑप्शन को आपको चेंज नहीं करना है। और M C C and M N C का जो ऑप्शन है दोस्तों ये आपका एरिया का हिसाब से आपका फ़ोन में ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन को आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। तो दोस्तों नीचे आपको ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पीएपी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों उसके नीचे है एपीएन टाइप का ऑप्शन, तो आपको इस एपीएन टाइप का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है स्मॉल लेटर पे डिफॉल्ट। इस तरीके से आपको सारा लेटर स्मॉल लेटर पे लिख के ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है एपीएन प्रोटोकॉल, यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ पर I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, यहाँ पर भी दोस्तों आपको same to same I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों नीचे आपको बी आर आर करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस बी आर आर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर जो आपको यहाँ पर अनस्पेसिफाइड या फिर नॉट स्पेसिफाइड ऑप्शन टिक दिख रहा है, इस ऑप्शन को आपको यहाँ पर अनटिक कर लेना है। और एल टी ई से लेकर ध्यान से आपको नीचे जितना सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा सारा ऑप्शन को आपको यहाँ पर एक एक करके टिक कर लेना है। टिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। दोस्तों अगर इतना सारा ऑप्शन को यहाँ पर टिक करने के बाद आपका फ़ोन में अगर एपीएन सेव नहीं होता है तो आपको यहाँ पर सिर्फ एल टी ई ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। और ओके करने के बाद दोस्तों ये जो फॉर्म है यहाँ पर फिल हो चुका है, तो इसको भी दोस्तों आपका फ़ोन में सेव कर देना है। सेव करते ही दोस्तों आपका फ़ोन में नया एपीएन शो हो जाएगा। तो दोस्तों इस नया एपीएन को आपको फ़ोन में सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक चले जाना है। जाने के बाद आपको फ़ोन को एक बार ज़रूर से ज़रूर आप रिस्टार्ट कर लेना, ताकि जो नया एपीएन सेट अभी आपने बनाया वो आपका फ़ोन के साथ ठीक ठाक अटैच हो सके। तो उसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल का डाटा ऑन करके आप जब इंटरनेट चलाओगे तब देखना दोस्तों आपका इंटरनेट स्पीड पहले से बहुत ही ज़्यादा फास्ट चलना शुरू कर दिया है। तो आपका इंटरनेट स्पीड दोस्तों कितना दे रहा है नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर दोस्तों इस वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों अगर आपका फ़ोन में बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन होता है तो दोस्तों आई बटन पे एक वीडियो है, वो वीडियो आप देख लो, आपका बैटरी ड्रेन का प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगला कोई नया वीडियो लेके। जय हिंद दोस्तों।